इस समय है परमेश्वर के वचन में आने का प्लीज टेक दिस तिंग वेरी सीरियसली इसे बहुत गंबीर का से लिजे आज जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ मुझे डर है कि कोई इससे चूप न जाए कि यह ऐसा न हो कि आप इसे हलके से ले ले क्योंकि यह आपके उधार का वचन है यह आपकी जिन्दगी का वचन है एक मसी व्यक्ति के लिए आकरी आशा क्या है कि प्रभू से लेने आएगा उससे बड़ी कोई हमारी आशा नहीं है यह वचन आपकी होप से जुड़ा हुआ है इसलिए मैं आपसे विंती करता हूँ जब मैं इस वचन को आपके साथ शेयर करूँ उस समय कोई काम मत कीजिए अपना सब कुछ छोड़ कर इस वचन को सुनिए और अगर आप मेरी कुछ मदद करना चाहते हैं तो मैं आपसे विंती करता हूँ इस वीडियो को पूरे होने के बाद अगर आपको लगे कि ये वीडियो वर्थ है दूसरों के साथ शेयर करने के तो प्लीज आप इसे ज़रूर कीजिएगा वाटसएप पे फेसबुक पे या कई और भी आप इसकी लिंक शेयर करना चाहें तो प्लीज आप कीजिएगा क्योंकि मैं जानता हूँ ये वचन बहुतों के लिए एक नई जिंदगी ला सकता है क्योंकि ये खुदा का कलाम है इसे पहले कि हम वचन को शुरू करें मैं चाहता हूँ हम अपनी बाइबल को खोले और वचन को ओपन करके रखें उसके बाद हम दुआ करेंगे फिर हम में मुकाशवा की किताब और उसका उन्नी स्वाबाब आई एम दुआ करें पिता मैं दुआ करता हूँ येशु मसी के नाम में जैसे इपराहम ने अलियाजर को बेजा ताके वो एसाक के लिए दुलहन लेकर आए वैसे ही आज प्रभू तुच्छाता है तेरी दुलहन तयार हो रेड़ी हो तेरे साथ हो आज के कलाम को हमारे लिए खोल आज के कलाम को हमारे लिए खोल देखोदा तेरी बातों के खोलने से प्रकाश होता है बजनकार कहता है अपने बजन के दौरा हमारे हिर्द्याओं को छेथ हमें तयार कर हमें आशिश दे सारी महिमा आदर, सारा जलाल और सारा आदर हम आपको देते हैं सारी इज़त और तारीफ आपको देते हैं दुआ को यसु के नाम में मांगते हैं आमेन, आमेन मैं चाहता हूँ आप में से हर व्यक्ती में देसाथ खोले और एक वर्ड मैं आपके लिए पढ़ रहा हूँ आपके स्क्रीन पर यह आ रहा है आओ, हम आनन्दित और मगन हो और उसकी स्तूती करें क्योंकि मेंने का विवा आ पहुंचा है और उसकी दुलहन ने अपने आपको तयार कर लिया है आईए मैं चाहता हूँ आप सब इस बात पर दिहान दे बाइबल की शुरुआत इस तरह हुई है कि परमेश्वर ने आदम और हवा को बनाया उन्हें एक किया और एक गर में रखा मैं समझता हूँ यह बाइबल का पहला विवा है जो खुदा ने करवाया आप जानते हैं यह पुराने नियम की शुरुआत थी नए नियम के अंदर अगर आप येशु मसी का पहला चमतकार पढ़ेंगे तो वो भी एक शादी में है येशु मसी काना नगर में अपनी मा और अपने लोगों के साथ वहाँ पर गए वहाँ पर दाकरत समाप्त हो गई थी और आप सभी जानते हैं कि येशु ने अपना पहला चमतकार एक शादी में किया नए पुराने नियम की शुरुआत एक शादी से हुई नए नियम की शुरुआत पहला चमतकार एक शादी से हुआ आप जानते हैं बाइबल का अंत भी एक शादी पर हो रहा है ये लगबक 19 चेप्टर है ये बाइबल का आखरी चेप्टर में से आता है 19, 20, 21, 22 उसके बाद पूरा हो जाता है बाइबल और बाइबल बताती है यहाँ पर लिखा गया है परमेशर कहते हैं खुश हो जाओ क्योंकि मेमने के विवा ऐसा लिखा गया है कि येशु मसी की शादी का समया पहुचा है मेरे बाइबल बाइबल में बहुत सारे टाइटिल्स हैं हम प्रभु की बेड़ हैं हम धर्मी हैं हम याजक हैं हम उसके को वर्कर्स हैं सहकर्मी हैं कई बार मैंने येशु के नाम बताए हैं लेकिन आज मैं आपके नाम बता रहा हूँ कि बाइबल आपको क्या क्या कहती है बाइबल आपको धर्मी कहती है धर्मी का मतलब जिसे परमेश्वर ने एक सही व्यक्ति ठहराया है बाइबल आपको याजक कहती है जिसका मतलब है प्रीस्ट आप सिवकाई करने वाले व्यक्ति है Bible आपको भेड कहती है क्योंकि आप उसके पीछे पीछे चलते है Bible आपको बंडारी कहती है क्योंकि परमेश्वर ने आपके अंदर अपने वच्छनों के बहुत सारे Revelations रखे हैं पर आप जानते हैं Bible आपको दुलहन भी कहती है Bright और मैं आपको बताना चाहता हूँ बहुत जल्द जब येश्व मसी अपनी Bright को अपनी दुलहन को लेने के लिए जब आएंगे तो वो अपनी दुलहन में क्या देखना चाहते है एक दुलहन जो है मैं जब कई बार शादी पे गया हूँ तो मैं आपको बताना चाहता हूँ एक दुलहन को पैचानना और एक सादारण विक्ति को पैचानना बहुत सिंपल है जड़ा सोचिए अगर आपके सामने दो गर्ल्स खड़ी की जाएं दो लड़कियां खड़ी की जाएं एक बहुती सिंपल कपड़ों में है कोई मेकप नहीं है पर दूसरी लड़की बहुत ही एक शांदार ड्रेस में है और उसने मेकप किया है और मैं आप से सिंपल कुश्चन पूछूंगा कि इन दोनों में से बताएं दुलहन कौन है तो बच्चा भी बता पाएगा कि जो रेडी हुई है जिसने मेकप किया है जिसने बहुत अच्छे कपड़े पैने है वो दुलहन है एक दुलहन को आप उसके मेकप से जानते हो उसके कपड़ों से जान जाते हो तो जरा सोचिए जब येशु मसी आएगा अपनी दुलहन को लेके तो उसका make-up क्या होगा, वो अपनी दुलहन में क्या देखना चाहेगा, सबसे पहले मैं चाहता हूँ, आईए अपना हाथ उठाईए और कहिए मैं प्रभु की दुलहन हूँ, और प्रभु मेरा दूला है, जब येशु मसी यरुश्लम में आये थे, तो वो एक गदे पर बै बैटके जाते थे, लेकिन अब येशु मसी आप पढ़ सकते हैं, आराम से पढ़ेगा, अब वो गदे पर नहीं आएगा, अब वो गोडे पर आएगा, क्योंकि वो एक दुलहन की तरह आएगा, मैं आज आपको समझाना चाहता हूँ, कि मसी की दुलहन का make-up क्या है, मैं य मेरे साथ एक वचन खोलिये, और मैं बिलीव करता हूँ, कि हम सब शिरुवात ऐसे ही करते हैं, मैं चाहता हूँ, आप सब मेरे साथ खोलिये, रोमन्स का 7 चैप्टर, वर्स 18, आपके स्क्रीन पर है, क्योंकि मैं जानता हूँ, कि मुझ में अर्थात मेरे शरीर में कोई अच्छी वस्तु वास नहीं करती, अब यहाँ पर देखिए, ये भी दुलहन है, जिसका नाम पॉलूस है, आप भी दुलहन हो, मैं भी प्रभु की दुलहन हूँ, प्रभु हमार आपकी शादी हैविन में है, आपकी शादी स्वर्ग में है, कई सारे लोग जो तरह तरह की तकलीफें देखते हैं, मैं आपको बताना चाहता हूँ, आप अपने लाइफ में एक बहुत आउसम टाइम देखने वाले हैं, एक फ्यूचर टाइम है, प्रभु ने हमेशा फ्य कहलाया, जो अपने आपको यहाँ छोटा करेगा, वो वहाँ पर महान कहलाया जाएगा, यदि तुम मेरा यहाँ इंकार करोगे, तो मैं तुम्हारा वहाँ इंकार करूँगा, अगर आप बाइवल की बहुत सारी आयतों को ध्यान से पढ़ें, एक जगा पर ईशू ने का, जो यहाँ पर छोटी छोटी आग्याओं को मानेगा और मानना सिखाएगा, वो वहाँ परमेश्र के राज में महान कहलाया जाएगा, अगर आप बाइवल को आराम से पढ़ें, जो तुम यहाँ छोड़ोगे, मैं वहाँ से छोड़ूगा, जो तुम यहाँ बांदोगे, मै का आर्केटिक और बिल्डर परमेश्वर है, आप जानते हैं, इबराम हमेशा तंबू में रहता था, क्योंकि वो इंतिजार कर रहा था, कि एक दिन मैं उस नगर में पहुंचूंगा, जो नगर बनाने वाला ही खुदावंध है, अब जरा देखिए, पॉलूस भी एक दु उसका सच्चा शिंगार क्या होता है, जब मसी आएगा तो अपनी दुलहन में क्या देखना चाहता है, मैं चाहता हूँ आप इस बात पर अब ध्यान देजे, और मैं बिलीव करता हूँ यह आपकी जिन्दगी को बदलेगा, बाइबल बताती है एक व्यक्ति था जिसका ना बड़ा वो दिखने में बहुत खुबसूरत था, बाइबल बताती है कि जब वो वहाँ पर गया तो राजा ने ये बार ठान ली कि ये व्यक्ति मेरे राज दर्बार में काम करे, लेकिन कहां न कहां दानियल दुबला पतला था, वो दिखने में एवरिज था और राजा ने डिसाइट किया कि उसे खाने में कुछ ऐसी चीजे दी जाएं जिससे उसकी बॉड़ी और जिससे उसका चैरा निखरे, और मैं आपको बताना चाहता हूँ, दानियल एक सच्चा विश्वासी था, जो पुरानी नियम में रहकर भी, पुरानी नियम की बहुत सारी बातों को जानता था कि उन्हें कैसे जिन्दगी जीनी है, मैं आपको बताना चाहता हूँ, अदिकतर जो लोक हैं, वो पवित्र शास्त्रा के बारे में बहुत कम जानते हैं, और इसी लिए वो किसी भी शिक्षा पर बिलीव करते हैं, और कुछ ऐसे हैं, जिनके बास इतना ग्यान है कि वो हर एक में से गलती निकाल लेते हैं, मैं आपको बताना चाहता हूँ, हर चीज एक बैलेंस में होनी चाहिए, जरा सोचिए, दानियल एक ऐसा व्यक्ति था, जो परमेश्र के वचनों में लिखी होई बड़ी बड़ी बाते नहीं, बहुत छोटी छोटी बाते भी वो जानता था, आप जानते हैं, आज बहुत सारे जो लोग हैं, वो बाइबल को पढ़ने में बड़े लेजी हैं, बड़े सुस्त हैं, आज शायद वो मेरी इस बात को सुनकर एक कान से सुनकर दूसरे से निकाल सकते हैं, लेकिर वो ये बात नहीं जानते हैं, कि एक दिन उन् नोर करने का कितना बड़ा प्राइस चुकाना पड़ेगा, शायद वो इस बात का अंदाजा भी नहीं जानते। आप अगर नए नियम में पड़ेंगे, बाइबल एक बात एक्स्प्लेइन करती है, कि न्यू टेस्टरमेंट में, राजा हेरुदिस नाम का भी एक व्यक्ति था, जब उसे पता चला कि मसी का जनम हुआ है, आईए, ये समय है, परमेश्वर के वचन में आने का, परमेश्वर के वचन को आपके साथ शेयर करने का, और इससे पहले, कि मैं आज के वचन में आऊ, मैं आपके साथ एक अनॉस्मेंट करना चाहता हूँ, मैं आपको एक सूचना, एक जानकारे देना चाहता हूँ, मेरे बाइयों, मेरी बैनों प्लीज टेक दिस तिंग बैरी सीरियसली इसे बहुत गंबीता से लिजे आज जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ मुझे डर है कि कोई इससे चूप न जाए कहीं ऐसा न हो कि आप इसे हलके से ले ले क्योंकि ये आपके उधार का वचन है ये आपकी जिंदगी का वचन है एक मसी व्यक्ति के लिए आकरी आशा क्या है कि प्रभू से लेने आएगा उससे बड़ी कोई हमारी आशा नहीं है ये वचन आपकी होप से जुड़ा हुआ है इसलिए मैं आपसे विंती करता हूँ जब मैं इस वचन को आपके साथ शेयर करूँ उस समय कोई काम मत कीजिए अपना सब कुछ छोड़ कर इस वचन को सुनिए और अगर आप मेरी कुछ मदद करना चाहते हैं तो मैं आपसे विंती करता हूँ इस वीडियो को पूरे होने के बाद अगर आपको लगे कि ये वीडियो वर्थ है दूसरों के साथ शेयर करने के तो प्लीज आप इसे ज़रूर कीजेगा वाटसेप पे, फेस्बुक पे या कई और भी आप इसकी लिंक शेयर करना चाहें तो प्लीज आप कीजेगा क्योंकि मैं जानता हूँ ये वचन बहुतों के लिए एक नई जिंदगी ला सकता है क्योंकि ये खुदा का कलाम है इससे पहले कि हम वचन को शुरू करें मैं चाहता हूँ हम अपनी बाइबल को खोले और वचन को ओपन करके रखें उसके बाद हम दुआ करेंगे फिर हम स्टार्ट करेंगे प्लीज ओपन विट मी प्रकाशित वाक्य और उसका उन्नीसवा अध्याय हिंदी में इंग्लिश में दबुक आफ रेवलेशन चेप्टर 19 और उर्दू में मुकाश्वा की किताब और उसका उन्नीसवा बाब आए हम दुआ करें पिता मैं दुआ करता हूँ येशु मसी के नाम में जैसे इपराहम ने अलियाजर को बेजा ताके वो एसाक के लिए दुलहन लेकर आए वैसे ही आज प्रभू तुच्छाता है तेरी दुलहन तयार हो रेडी हो तेरे साथ हो आज के कलाम को हमारे लिए खोल आज के कलाम को हमारे लिए खोल देखोदा तेरी बातों के खोलने से प्रकाश होता है वजनकार कहता है अपने वजन के दौरा हमारे हिर्देयों को छेथ हमें तयार कर हमें आशिश दे सारी महिमा आदर सारा जलाल और सारी सारा आदरम आपको देते हैं सारी इज़त और तारीफ आपको देते हैं दुआ को येसु के नाम में मानते हैं आमेन आमेन मैं चाहता हूँ आप में से हर व्यक्ति में देसाथ खोले The Book of Revelation, Prakashut Vakya, Mukashwa की किताब और उसका उन्नीसवा बाप और एक वर्ड मैं आपके लिए पढ़ रहा हूँ आपके स्क्रीन पर ये आ रहा है आओ हम आनन्दित और मगन हो और उसकी स्तूती करें क्योंकि मेंने का विवा आप पहुँचा है और उसकी दुलहन ने अपने आपको तयार कर लिया है आईये मैं चाहता हूँ आप सब इस बात पर दिहान दे बाइबल की शुरुआत इस तरह हुई है कि परमेश्वर ने आदम और हवा को बनाया उन्हें एक किया और एक गर में रखा मैं समझता हूँ ये बाइबल का पहला विवा है जो खुदा ने करवाया आप जानते हैं ये पुराने नियम की शुरुआत थी नए नियम के अंदर अगर आप येशु मसी का पहला चमतकार पढ़ेंगे तो वो भी एक शादी में है येशु मसी काना नगर में अपनी मां और अपने लोगों के साथ वहाँ पर गए वहाँ पर दाकरत समाप्त हो गई थी और आप सभी जानते हैं कि येशु ने अपना पहला चमतकार एक शादी में किया नए पुराने नियम की शुरुआत एक शादी से हुई नए नियम की शुरुआत पहला चमतकार एक शादी से हुआ आप जानते हैं बाइबल का अंत भी एक शादी पर हो रहा है ये लगबक 19 चेप्टर है ये बाइबल का आखरी चेप्टर में से आता है 19, 20, 21, 22 उसके बाद पूरा हो जाता है बाइबल और बाइबल बताती है यहाँ पर लिखा गया है परमेशर कहते हैं खुश हो जाओ क्योंकि मेमने के विवा ऐसा लिखा गया है कि येशु मसी की हम अपने आपको बेड कहते हैं पर आप जानते हो आपके और मेरे लिए बाइबल में बहुत सारे टाइटिल्स हैं हम प्रभु की बेड हैं हम धर्मी हैं हम याजक हैं हम उसके को वर्कर्स हैं सहकर्मी हैं कई बार मैंने येशु के नाम बताये हैं लेकिन आज मैं आपके न पर आप जानते हैं बाइबल आपको दुलहन भी कहती है ब्राइट और मैं आपको बताना चाहता हूँ बहुत जल्द जब येशु मसी अपनी ब्राइट को अपनी दुलहन को लेने के लिए जब आएंगे तो वो अपनी दुलहन में क्या देखना चाहते हैं एक दुलहन जो है मैं जब कई बार शादी पे गया हूँ तो मैं आपको ब के सामने दो गर्ल्स खड़ी की जाएं, दो लड़कियां खड़ी की जाएं, एक बहुत ही सिंपल कपड़ों में है, कोई मेकप नहीं है, पर दूसरी लड़की बहुत ही एक शांदार ड्रेस में है और उसने मेकप किया है, और मैं आप से सिंपल कुछन पूछूंगा, कि इन दूलहन को आप उसके मेकप से जानते हो, उसके कपड़ों से जान जाते हो, तो जरा सोचिए, जब येशु मसी आएगा अपनी दूलहन को लेके, तो उसका मेकप क्या होगा, वो अपनी दूलहन में क्या देखना चाहेगा, सबसे पहले मैं चाहता हूँ, आईए, अपना हा पाइन है ये, उन दिनों में लोग गदे पे बैठके जाते थे, लेकिन अब येशु मसी आप बढ़ सकते हैं, आराम से पढ़ेगा, अब वो गदे पे नहीं आएगा, अब वो गोडे पर आएगा, क्योंकि वो एक दूले की तरह आएगा, मैं आज आपको समझाना चाहता हू कि मसी की दुलहन का मेकप क्या है, मैं ये वर्ड इसलिए यूज कर रहा हूँ, ताके आप वर्ड को बहुत अच्छे से समझ पाएं, कि एक मसी की दुलहन का शिंगार क्या है, मैं चाहता हूँ, आप मेरे साथ एक वचन खोलिए, और मैं बिलीव करता हूँ, कि हम सब चैटर सेविन, वर्स एटीन, आपके स्क्रीन पर है, क्योंकि मैं जानता हूँ, कि मुझ में अर्थात मेरे शरीर में कोई अच्छी वस्तु वास नहीं करती, अब यहाँ पर देखिए, यह भी दुलहन है, जिसका नाम पॉलूस है, आप भी दुलहन हो, मैं भी प्रभु की दुलहन हूँ, प्रभु हमारा दूला है, और कितनी बड़ी बात है, आपकी शादी हैविन में है, आपकी शादी स्वर्ग में है, कई सारे लोग जो तरह तर की तकलीफें देखते हैं मैं आपको बताना चाहता हूँ आप अपने लाइफ में एक बहुत आउसम टाइम देखने वाले हैं एक फ्यूचर टाइम है प्रभू ने हमेशा फ्यूचर वर्ल्ड के लिए बात की थी जो मुझे यहाँ जो मेरा यहाँ इंकार करेगा मैं उसका वहाँ इंकार करूँगा जो यहाँ छोटा कहलाया जाएगा वो वहाँ पर बड़ा कहलाया जो अपने आपको यहाँ छोटा करेगा वो वहाँ पर महान कहलाया जाएगा यदि तुम मेरा यहां इंकार करोगे तो मैं तुम्हारा वहां इंकार करूँगा अगर आप बाइवल की बहुत सारी आयतों को ध्यान से पढ़ें एक जगा पे ईशु ने का जो यहां पर छोटी छोटी आग्याओं को मानेगा और मानना सिखाएगा वहां परमेशर के राज में महान कहलाया जाएगा अगर आप बाइवल को आराम से पढ़ें जो तुम यहां छोड़ोगे मैं यहां बाण्दोगे मैं वहां से बांदूगा बाइबल के बहुत सारे वचन जो है वो फ्यूचर वो बविश्य में आने वाले उस जीवन के बारे में बात करते हैं इसलिए लिखा गया है इबराहम के लिए वो उस नगर की बाट जो रहा था जिसका आर्केटिक और बिल्डर परमेश्वर है आप जानते हैं इबराहम हमेशा तंबो में रहता था क्योंकि वो इंतिजार कर रहा था कि एक दिन मैं उस नगर में पहुंचूंगा जो नगर बनाने वाला ही खुदावन्थ है अब जरा देखिए पॉलूस भी एक दुलहन है और वो देखो क्या कह रहा है वो कहता है कोई अच्छी वस्तू मुझ में वास नहीं करती मैं अब वर्ड स्टार्ट कर रहा हूँ कि एक दुलहन का रियल मेक अप क्या होता है उसका सच्चा शिंगार क्या होता है जब मसी आएगा तो अपनी दुलहन में क्या देखना चाहता है मैं चाहता हूँ आप इस बात पर अब ध्यान देजे और मैं बिलीव करता हूँ यह आपकी जिंदगी को बदलेगा बाइबल बताती है एक व्यक्ति था जिसका नाम था पुराने नियम में दानियल वचन कहता है वो गुलामी में एक राजा उसे गुलामी में बानकर अपने देश में ले गया ताके वो उससे काम ले बड़ा वो दिखने में बहुत खुबसूरत था बाइबल बताती है कि जब वो वहाँ पर गया तो राजा ने ये बाट ठान ली कि ये व्यक्ति मेरे राज दर्बार में काम करे लेकिन कहां न कहां दानियल दुबला पतला था वो दिखने में एवरिज था और राजा ने डिसाइट किया कि उसे खाने में कुछ ऐसी चीजे दी जाएं जिससे उसकी बाड़ी और जिससे उसका चेहरा निखरे और मैं आपको बताना चाहता हूँ दानियल एक सच्चा विश्वासी था जो पुराने नियम में रहकर भी पुराने नियम की बहुत सारी बातों को जानता था कि उन्हें कैसे जिनी जीनी है मैं आपको बताना चाहता हूँ अधिकतर जो लोग है वो पवित्र शास्त्रा के बारे में बहुत कम जानते हैं और इसी लिए वो किसी भी शिक्षा पे बिलीव करते हैं और कुछ ऐसे हैं जिनके बास इतना ग्यान है कि वो हर एक में से गलती निकाल लेते हैं मैं आपको बताना चाहता हूँ हर चीज एक बैलेंस में होनी चाहिए जरा सोचिए दानियल एक ऐसा व्यक्ति था जो परमेश्र के वचनों में लिखी होई बड़ी बड़ी बाते नहीं बहुत छोटी छोटी बाते भी वो जानता था आप जानते हैं आज बहुत सारे जो लोग हैं वो बाइबल को पढ़ने में बड़े लेजी हैं बड़े सुस्त हैं आज शायद वो मेरी इस बात को सुनकर एक कान से सुनकर दूसरे से निकाल सकते हैं लेकिर वो ये बात नहीं जानते हैं कि एक दिन उन्हें इस इग्नोर करने का कितना बड़ा प्राइस चुकाना पड़ेगा, शायद वो इस बात का अंदाजा भी नहीं जानते। आप अगर नए नियम में पड़ेंगे, बाइबल एक बात एक्स्प्लेइन करती है कि न्यू टेस्टरमेंट में राजा हेरोदस नाम का भी एक व्यक्ति था, जब उसे पता चला कि मसी का जनम हुआ है, यहुदियों के राजा का जनम हुआ है, तो मैं आपको बताना चाहता उसने उस समय लोगों को बुलाया और उनसे पूछा कि मुझे बताओ कि मसी का जनम कहा होना चाहिए, कितनी बड़ी बात है, एक राजा इस्राइल के उपर राजा कर रहा है, पर उसे पवित्र शास्त्र की ठीक से जानकारी भी नहीं है, वो दूसरों से पूछ रहा है, यह एशु मसी को नए नियम में एक आत्मिया के कहता है, प्रभू बड़ी आग्या कौनसी है, ऐसा लिखा गया है कि एशु ने उससे कहा कि तुम विवस्था को कैसे पढ़ते हो, अगर आप बाइबल को आराम से पढ़ें तो जो दनवान व्यक्ती मरने के बाद उस आग में ग पड़ें, मैं आपको सच कहता हूँ, जो लोग खुदा के कलाम को नहीं पढ़ते, जो लोग खुदा के कलाम को नहीं जानते, उन्हें नहीं पता कि फ्यूचर में उन्हें कितनी बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी, उन्हें कितना रिगर्ट फील हो सकता है, कि मैंने क्यू क्यूं मैंने अपने भायों की बात नहीं मानी नीती वचन में लिखा गया है यदि एक व्यक्ति बटकना चाहता है तो सिर्व एक काम करे शिक्षा को सुनना बंद कर दे कितनी खतरनाक वार्निंग है कि अगर एक व्यक्ति को बटकना है तो सिर्फ एक काम करे, परमेश्र के वचन को सुनना और पढ़ना बन कर दे, और वो बढ़क जाएगा, automatically, हवा की तरह, पत्तों की तरह यहाँ वहाँ उड़ता रहेगा, आप जानते हैं, बाइबल यहाँ पर बात करती है, दानियल जो था, वो कहा न कहा परमेश्र के वचनो को जानता था, इवन गुलामी में भी वो एक जगप ऐसा कहता है, मुझ दानियल ने यर्मिया नभी की बात के दोरा समझ लिया, कितनी बड़ी बात है, वो बविश्य वक्ताओं की किताबों को भी जानता था, और आप जानते हैं, जब दानियल के सामने ऐसा बोजन रखा जो खुदा के कलाम में मना था, उसके वचन में मना था, तो उसने जो लोग उसे खाना परोस्ते थे, उसने उनसे विंती की कि मुझे ये खाना मत दो, क्योंकि दानियल जानता था कि ये खाना खुदा के कलाम में मना है, और दानियल ने उन्हें कहा कि मुझे साखपात दो, कई दिन तक साखपात खाने के बाद जब दानियल राजा के सामने दर्बार पहुंचाया गया तो वो उनसे अधिक चमक रहा था जो राजा का खाना खा रहे थे आप जानते हैं पुराने नियम के अंदर बहुत सारे बोजन ऐसे थे जिससे खाने की वज़स से एक इनसान परमेश्र की नजर में अशुत वरण अनक्लीन होता था अब मैं बात नए नियम में ले जाता हूँ बाइबल ऐसा बताती है एक समय ऐसा आया जब येशु मसी ने फरीसियों से कहा तुम जो खाते हो वो तुमें अशुत नहीं करेगा लेकिन जो तुमारे अंदर से निकलता है किसी स्थरी को देखकर गंदे वीचार किसी के पैसों को देखकर लालच के मेरे पास भी इतना हो गुसा बार बार गुसा आना चुगलिया मारना यहां की बाते वहां करना आप जानते भी हैं के आपके बात्चीत करने की वज़े से बहुत कुछ खराब हो रहा है लेकिन आप बस नहीं कर रहे हो आप छुप नहीं कर रहे हो आप जानते हैं पुरानी नियम के अंदर इनसान जो खाता था उससे वो अशुत ठherता था लेकिन नए नियम में येशु मसी ने कहा अब इनसान खाने के कारण नहीं लेकिन जो उसके अंदर से निकलता है वो उसे अशुद करता है आप जानते हैं एक दिन पतरस दुआ कर रहा था एक चदर नीचे उतरी उस पे बहुत सारी जानवर थे और वहाँ पर आवाज आई उ जैसे मैंने शुद ठहराया है तो उसे अशुद मत कह आप जानते हैं पतरस येशु मसी को जानने के बाद भी बहुत सारे लोगों से मिलता नहीं था प्यार नहीं करता था और ईशु ने उसे समझाया किसे भी अनक्लीन मत कह क्योंकि मैंने हरे को क्लीन ठहराया है मैं आपक बाद उनी लोगों से दोस्ती रखते हैं, जो आपके स्टेंडर्ड के हैं. मैंने बहुत सारे लोगों देखा है, जो पड़े लिख्यों होते हैं, जब वो देखते हैं, कि कोई अंपड़ है, तो उसे फ्रेंड्शिप नहीं करते हैं. उनके साथ बहुत येस और नो और येस अगर आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जो अपने स्टेंडर्ड को देखकर लोगों से दोस्ती करते हैं तो मैं आपको बताना चाहता हूँ आप मसी नहीं है आप एक अविश्वासी है येशु मसी जब क्रूस पे मर रहे थे तो वो ऐसे मरे थे पॉलूस कहता है उसने यहुदी और अन्य जातियों की तरफ है उसने अपने हाथ फैलाए और उसने दोनों को एक किया है आप जानते हैं जब दानियल ने पुराने नियम में उस बोजन को छोड़ दिया क्योंकि दानियल जानता था ये खाना उसे अशुद करेगा लेकिन नए नियम में येशु मसी ने कहा आप जब स्तरियों को देखते हैं आपको बुरे विचार आते हैं आप बहुत चिर्चडे गुसे बास बार बार पर दमकियां देना बार बार पर लोगों को गालियां देना आप एक ऐसे व्यक्ति हो या आप देखते हो कि आपके अंदर जलन होती है किसी की उन्नती को लेकिन आपको जानते हैं, दुनिया के लोग तो जलन में जादू टोना तक कर लेते हैं, जर्णा सोचिए। और Bible साफ साफ बताती है, तोना करने वाले, ये मैं नहीं कहता हूँ, मुझे कोई हक नहीं है, किसी का न्याय करने का परमेश और न्याय है, लेकिन Bible के अंदर लिखा गया है, जादू तोना करने वाले सब नरक में पाए जाएंगे. अब मुझे एक बात बताईए एक ऐसी दुलहन जिसके अंदर से ये बाते निकलती है क्या ये दुलहन तयार है अगर आप एक ऐसी दुलहन हो प्रभू की एक ऐसी दुलहन हो यहाँ पर मेल और फीमिल की बात नहीं हो रही है याद रखना जब मैं आपको कहता हूँ दुलहन तो आप ये मत सोचों कि मैं बहनों के लिए बात कर रहा हूँ याद रखिए परमेश्र के राज्यम में नर और नारी नहीं है बेटा और बेटी नहीं है एक व्यक्ती ने येशु से पूचा प्रभू मेरा एक भाई था उसने एक से शादी की वो मर गया बगया संतान उत्पन किये हुए उसके बाद उसके दूसरे भाई ने शादी की ऐसे करके सपने की अब जब हम वहाँ जाएंगे तो ये लड़की किस की बीवी कहलाएगी प्रभू ने का वहाँ शादिया नहीं होती वहाँ नर नारी नहीं होती वहाँ पर हम सब एंजल्स की तरह है जब मैं कहता हूँ दुलहन तो आप मेल फीमेल में मत बाटिये दुलहन मतलब वह परसनालिटी जिसको येशु मसी लेने आने आने वाले है और आप जानते हैं बाइवल क्या बताती है बाइवल बताती है अगर मैं एक ऐसी दुलहन हूँ प्रभू की जिसमें इस तरह की बातें वास करती है तो मैं आपको बताना चाहता हूँ ये वो दुलहन है जिसका मेक अप बिलकुल नहीं हुआ है क्या है मेक अप? क्या आप जानते हैं येशु मसी ने कहा मैं तुम्हें अकेला नहीं छोड़ूँगा मैं जाओंगा, मैं प्रात्ना करूँगा कि खुदावन तुम्हें पाकरू दे परमेश्वत तुम्हें पवित्रा आत्मा दे आप जानते हैं क्यों येशु मसी ने हमारे लिए प्रात्ना किये कि हमें पवित्रा आत्मा मिले ताके हम जिनके अंदर कोई अच्छी वस्तुवास नहीं करती हमारे अंदर पवित्रा आत्मा आए और हमारे अंदर एक अच्छी वस्तुवास करे मेरे भाईयों मेरी बहनो मैं आपको बताना चाहता हूं पुरानी नियम के अंदर दानियन नभी की किताब में समझाया गया है कि बोजन इनसान को पुराने नियम में अशुत करता था लेकिन नए नियम के अंदर येशु कहते हैं अब जो तुम खाओगे उससे नहीं लेकिन अब जो तुमारे अंदर से निकलेगा वो तुमें अशुत करेगा वो अशुत्ता, वो खालीपन वो पॉलूस की बाद जो यहां लिखी गई है मुझमें कोई अच्छी बदू वास नहीं करती परमेश्वर ने हमें हमारे अंदर पवित्रा आत्मा दिया है ताके हमारे अंदर से अच्छी बाते निकलें यही आपका रियल मेकप है अगर आप और में एक ऐसे व्यक्ती है हमने शुरुआत ऐसे की है पॉलूस कहता है कोई अच्छी चीज मुझमें वास नहीं करती सिर्फ बुरी चीज़ें हमारे दर वास करती है उन बुरी चीज़ों की लिस्ट है येशु ने कहा एक इनसान के अंदर से जो निकलता है दूसरे की स्त्रियों को देखकर गंदे विचार लड़कीयों को देखकर गंदे विचार मुबाइल के अंदर पॉन वीडियो देखना फेस्बुक पे जाके लड़कियों के फोटोस को देखना चुपचुपके और कहा ना कहा गुसा करना, गालिया निकालना चुगलिया मारना, यहाँ की बाते वहां करना बेहनों और भाईों के भीट में फूट डलवाना बातों को बड़ा चड़ाना पॉलुस यहां कहता है कोई अच्छी वस्तू वास नहीं करती, इसका मतलब सारी बुरी चीज़े हमें वास करती है, पर मेश्वर ने आपके अंदर पवित्रात्मा बेजा है, ताकि वो पवित्रात्मा आपके अंदर से उन बुरी वस्तू को निकाल के आपके अंदर आपको पल दे, आपको fruits दे, यही आपका real makeup है, मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ, क्या पवित्रा आत्मा आपके अंदर आपको इस तरह तयार कर रहा है, जैसे मैं अब आपको बताऊंगा, जरा सोचिए, एक बात, मैं makeup की list देता हूँ मैं आपको, जैसे आपको बहुत कुछ पता होगा, eyebrows करवाना, bleach करवाना, बहुत सारी, आपको पता है, कि makeup में बहुत सारी चीज़ें आती हैं, मैं आपको एक makeup की list देता हूँ, क्या आपको ये makeup है? येश्व मसी भीर को देखकर तरस खाता था, उन लोगों को देखकर जो उसकी बातों को भी नहीं मानते थे, जरा सोचिए, आप कुछ कहते हो और कोई आपकी बात नहीं मानता, आपको गुसा आता है, कि आपको तरस आता है, कि इस आत्मी के लिए दुआ करनी चाहिए, उनको देखकर क्या सोचते हो कि ये नरक में जाएंगे ये कभी नहीं सुधरेंगे कि आप येशु की तरह उनको देखकर आपको तरस आता है मैं आपको बताना चाहता हूँ 90% अपने रिश्ट सिधारों को देखकर जिनको उनने गौस्पल बताया है पर उनने बिलीव नहीं किया है जानते हूं उनकी लिए क्या सोचते हैं ये तो बची नहीं सकते हैं ये कहां से बचेंगे ये तो नरकी जाएंगे इनने तो सुधरना ही नहीं है ये तो गलत हैं आप देखते हूँ, आपका मेकप गायब है, येशु मसी उन लोगों को देखकर जो उसकी बातों को भी नहीं मानते थे, उन्हें देखकर उन्हें तरस आता था, जरा सोचिए आप एक मेज पर बैठे हैं और आपको पता है कि कुछ गंडों के बाद एक आत्मी आपको हुआएगा, लेकिन आप उसके भी पैर धो रहे हैं, क्या आपके अंदर ऐसा मेकप है, जरा सोची, येशु को पता था कि एक आत्मी उसे क्रूस पर मारेगा, और पतरस ने उसका कान उड़ा दिया, येशु ने उसी कान को लेकर उसको जोड़ दिया, और पतरस से कहा ऐसा आपके और अंदर रख, वो अपने सताने वाले, उसको पता था, ये मुझे सताएंगे, वो उससे भी प्यार करता था, आपके अंदर प्यार हो, आपके अंदर दूसर्रों के लिए इजसत हो, आपके अंदर लोगों को बरदाश करने की ताकत हो, ये आपका Real Make Up है, शर अगर आपको नहीं नवाजा जा रहा है तो मैं आपको बताना चाहता हूँ mistake पवित्रात्मा की नहीं है, mistake आपकी है क्योंकि आप में और मुझ में ऐसा बहुत नेचर है कि जब हम मीटिंग्स को सुनते हैं तो हम मीटिंग को इंजॉय करते हैं वाओ, नया वर्ड आया है, टाइटल तो पढ़के देखो, आज कुछ नया सुनने को मिलेगा लेकिन कुछ ही लोग होते हैं जो वच्चन सुनने के बाद अपने गुटनों पर आते हैं कमरे में जाते हैं और खुदा के सामने आंसू बहाते हैं खुदा जो मैंने सुना है, वो मुझे चाहिए, जब तक तू मुझे नहीं देखा मैं उस विद्वा की तरह बार बार तेरी डेवडी पे आऊंगा चिलाऊंगा, रोऊंगा, तुझे पुकारूंगा क्योंकि मुझे वो चाहिए, ये वो लोग होते हैं जो मसी की दुलहन मेकप के साथ बन पाते हैं आपका रियल मेकप, आपका रियल शिंगार सिर्फ अपने आँखों में काजल लगाना, बालों को स्ट्रेट करवाना नहीं है आपका रियल मेकप है, परमेशवर के फलों में अपने आपको तयार रखना मेरे बाईयों, मेरे बैनों, मैं आपको कहूँगा मैं इतना भी जानता हूँ, आप में से जितने भी लोग मुझे देख रहे हैं आप में से अधिकतर लोग ठंडे हो चुके है आप में से बहुतों ने प्रभू के पीछे चलना बंद कर दिया है आप सिर्फ बाईबल पढ़ते हो, दुआ करते हो, लेकिन एक टाइम ऐसा आता है जब आपको अपने आप से लड़ाई करनी चाहिए कि नहीं मैं यह नहीं करूँगा और आप इजीली फिसल जाते हो इस इस नॉट अट वे, यह रास्ता नहीं है समर्पन कीजे प्रभू से कहिए, प्रभू मैं आपकी दुलहन हूँ पर मेरे अंदर से मेक अप गायब है समर्पन कीजे Surrender your life और पवितरात्मा से कहिए, पवितरात्मा मैं उसकी दुलहन हूँ मुझे अपने फलों से नवाज दिये मुझे अपने फलों में तयार कीजे मेरे अंदर से लोगों के लिए प्यार हो, मेरे अंदर लोगों के लिए इज़त हो मैं वो विक्ति न बनूँ जो सामने इज़त करूँ लेकिन पीछे बुराईया करूँ मुझे एक ऐसा विक्ति बना कि मैं सामने भी प्यार करूँ, पीछे भी प्यार करूँ मेरे भाईों, मेरी बैनों मेमने के विवा का समय आप हुँचा है बहुत जल्द हमारा प्रभू हमें लेने आएगा क्या आप तयार हैं? ज़रा सोची Be Ready आशिशित समझीए खुद को क्योंकि अब तक प्रभू नहीं आया है वो हमारे विशन में दीरस दर रहा है वो नहीं चाहता हम नाश हो लेकिन वो चाहता है, हम तयार हो मैं आप से विंती करता हूँ आज इस मीटिंग को पूरी होने के बाद अपने कमरे में चले जाए और खुदा से कहिए आए सरेंडर ओर लोड़ आए सरेंडर ओर झाल